दोस्तो 2024 में अगर आपको एक ऐसा क्रेडिट कार्ड चाहिए जिसकी जीरो जोइनिंग फीस हो और वो आपको लाइफ टाइम के लिए फ्री मिल जाए तो IDFC First Bank क्रेडिट कार्ड आपके लिए एक जबरदस चोईस हो सकती है इस क्रेडिट कार्ड को बनवाने के बाद आपको दोस्तो धेरो सारे बेनेफिट्स मिलने वाले हैं जिन सभी बेनेफिट्स के बारे में आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ दोस्तो अपने इस IDFC credit card से जिस भी मन्त आप 20,000 उपैसे जादा spend कर लेते हैं तो आपको उस मन्त 20X reward point आपके spend के उपर मिलते हैं दोस्तो जिस मन्त आपका बड़े होता है उस मन्त आप कुछ भी अगर spend करते हैं तो आपको extra 10X reward point अपने इस credit card से spend करने पर मिल जाते हैं दोस्तो IDFC first bank credit card में आपको वैसे तो धेरो सारे features देखने के लिए मिल जाते हैं लेकिन एक तगड़ा feature आपको इस credit card में देखने के लिए मिल जाता है जो इसे other credit card से बिलकुर different बनाता है और दोस्तो आप यकीन मानिए इसी feature की वज़े से market के अंदर इस credit card की बहुत जादा demand बनी हुई है हर दूसरा व्यक्ति इस credit card को लेना चाहता है दोस्तो यह जो feature है वो है इसका forever reward point expire ना होने वाला system मानिए आपने किसी भी मन्त अपने इस credit card से spend करेके reward point earn किये और आप यहाँ पर किसी reason की वज़े से आने वाले 6 महिने तक या फिर एक साल तक भी उन reward point को अगर use ना कर पाएं तब भी आपके reward point expire नहीं होते है यानि कि जो reward point आप इस credit card से earn करते हैं उन्हें आप अपनी life में कभी भी यहाँ पर redeem कर सकते हैं gift voucher की तोर पर या फिर आप उन्हें पैसों में भी convert कर सकते हैं दोस्तो इस credit card में आपको एक और जो तगड़ा feature देखने के लिए मिल जाता है आप अपने इस credit card से अगर इंडिया में रहकर या फिर इंडिया से बाहर अदर किसी भी country में ATM से withdrawal करते हैं तो आपको 48 दिन तक interest free पैसा मिल जाता है यानि कि आप जो ATM से पैसे withdrawal करते हैं 48 दिन तक आपको bank को किसी भी प्रकार का कोई extra charge नहीं देना होगा दोस्तो IDFC first bank credit card में आपको दो तरह के credit card offer किया जाते हैं first credit card होता है दोस्तो secure credit card and second credit card होता है unsecured credit card दोस्तो secure credit card आपक credit card में spend करने के लिए मिल जाती है और यहाँ पर आप जो ABD करते हैं उस amount पर आपको bank highest interest rate up to 7.5% तक offer करता है यानि कि आपका दोस्तो credit card भी बन जाएगा and जिस amount कि आपने ABD करी है उस पर आपको bank से interest भी मिलेगा तो मैं आपको recommend करता हूँ कि अगर आप उन normal card के लिए eligible नहीं है तो आप दोस्तो ये ABD वाला credit card ले लीजिए and दोस्तो मैं आपको वीडियो के last में एक hidden trick बताने वाला हूँ जिस trick को अगर आप follow कर लेंगे न तो मातर आपको ये ABD वाला credit card सिर्फ 3 महीने चलाना होगा and उ दोस्तो इस unsecure credit card को ABD की base पर जरूर बनवा लीजिए दोस्तो secondly आपको secure credit card offer किया जाता है ये credit card उन लोगों को मिलता है जिनकी दोस्तो civil score अच्छी होती है and उनके पास कोई pass में credit card अगर होता है तो card to card उन्हें यहाँ पर secure credit card offer किया जाता है या फिर जो लोग यहाँ पर metro city से belong करते हैं अच्छी city से belong करते हैं उन्हें दोस्तो यह credit card normally बड़ी असानी से मिल जाता है तो दोस्तो अगर आपने भी यहाँ पर IDFC first bank credit card के इतने सारे benefits सुनने के बाद आपने भी अपना मन बना लिया है कि मैं भी इस credit card को apply करने वाला हूं तो अब मैं आपको यह credit card live apply करक लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी जैसे आप उस लिंक पर किलिक करेंगे आपके सामने कुछ ऐसे interface निकल के आएगा अब यहाँ पर आपको apply करने के लिए जहाँ पर आपके सामने ने मैस अधार वाला कोलम निकल के आता है इसमें आपको अपने एंटर करने के बाद आपको simply यहाँ पर get OTP पर किलिक कर देना है आपके mobile number पर एक 200 OTP सेंड की जाएगी OTP यहाँ पर आपको एंटर कर देनी है and then आपके सामने जो टमसें कंडिशन का बॉक्स निकल के आया है इसे आपको check mark कर देना है then आपको simply proceed वाले icon पर किलिक कर देना ह जैसे आप यहाँ पर proceed वाले icon पर किलिक करेंगे आपके सामने कुछ टमसें कंडिशन आएंगी उन्हें आपको agree कर देना है then आपको simply proceed वाले बटन पर किलिक करते हैं आपका process यहाँ पर start हो जाता है अब यहाँ पर आपको second process में आपको अपने pen card का number enter कर देना है यानि कि ज and आपको अपने area का pin code enter कर देना है, then आपको simply proceed वाले बटन पर click कर देना है, then आपके सामने कुछ ऐसे interface निकल के आएगा, अब यहाँ पर आपको few more details to unlock the perfect edit card for you, यहाँ कि आपको अपने कुछ additional details fill करने होगी, आपका occupation क्या है, आपको enter कर देना है, आप यहाँ पर sell lead है, self employment है, student है, homemaker है, या फिर आप professional है, आप यहाँ पर अपने coding enter कर सकते हैं, यहाँ पर आप किस company में job करते हैं, आपको enter कर देना है, then आपकी monthly income क्या है, वो आपको enter कर देनी है, अगर आपके पास पहले से किसी bank का credit card है, तो आप यहाँ पर apply हैवे credit card पर click कर सकते हैं, then आपको जो आपके पास पहले से credit card है, उसका नाम enter कर देना है, card का variant क्या है, आपको enter कर देना है, और आपकी card की limit क्या है, आपको enter कर देनी है, अगर आप दोस्तो card to card apply करते हैं, तो आपके credit card अप्रूव होने के chances बहुती ज़ादा बढ़ जाते हैं, अगर आपके पास पही credit card है, तो आप यहाँ पर card to card ज़रूर apply कीजिए, तो यहाँ पर हमारे case में, हमने यहाँ पर अपनी sub detail फिल कर दी है, then हम यहाँ पर अपनी card limit एंटर कर देते हैं, and then हमें simply continue वाले बटन पर click कर देना है, जैसे हम continue वाले बटन पर click करते हैं, हमारे लिए एक यहाँ पर best offer find किया जाता है, जैसे कि आप यहाँ पर screen पर देख सकते हैं, अब यहाँ पर हमारे लिए जो credit card यहाँ पर eligible होगा, जिसके लिए हम eligible होंगे, वो यहाँ पर हमारे सामने निकल के आ जाएगा, तो हमें यहाँ पर little थोड़ा सा wait कर लेना है, wait करने में आप से 15 से 20 सेकंड का time यहाँ पर लगता है, आपके लिए एक best offer find करने में, तो जब तक यहाँ पर हमारे यह best offer find होता है, हम यहाँ पर इसका इंतिजार कर लेते हैं, यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं, हमारे लिए यहाँ पर first wow credit card, जो IDFC बैंक की तरफ से आता है, उसके लिए हम यहाँ पर eligible है, जीरो फोर एक्स lifetime free credit card, with annual benefits worth 20,000 रुपए, याँनि की अगर हम इस IDFC wow credit card को लेते हैं, तो हमें यहाँ पर 20,000 रुपए के additional benefit हर साल होने वाले हैं, basically दोस्तों यह जो credit card हमें offer किया जा रहा है, वो दोस्तों हमें किया जा रहा है fixed deposit के against, यानि की जितने amount के हम fixed deposit करेंगे, उतनी amount हमें हमारे credit card में देखने के लिए मिल जाएगी, और दोस्तों जो amount आप यहाँ पर FD में डालते हैं, उस पर आपको annual interest rate 7.5% भी देखने के लिए मिल जाएगा, यहाँ पर आपको 50% of bookmixo पर मिल जाएगा, इसकी 0 annual fees है, 4x reward point आपको spend पर मिल जाते हैं, and 0 आपको 4x charges यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगे, तो simply दोस्तों आपको इस credit card को लेने के लिए, आपको यहाँ पर basically get started पर click कर देना है, जैसे आप get started पर click करते हैं, आपके सामने कुछ ऐसे interface निकल के आता है, जैसे कि आप यहाँ पर इसकीन पर देख सकते हैं, यहाँ पर दोस्तों आप 101% FD के अगेंस credit card ले लीजिए, तब भी आपको 2-3 महेने बाद normal credit card मिल जाएगा, जैसे आप get started पर click करते हैं, आपको यहाँ पर अपनी एक FD create करनी होगी, FD यहाँ पर दोस्तों अगर हम example के तोर पर मान ले, हम यहाँ पर 5000 रुपए फिल कर देती हैं, यहाँ पर आप simply अपने coding जितनी amount के आप FD करेंगे, उतनी amount आपको credit card में देखने के लिए मिल जाएगी, तो make sure कीजिए आप जितनी ज़्यादा amount के FD कर सकें, उतनी ज़्यादा amount के FD करेंगे, आप यहाँ पर अपना credit card बनवा लीजिए, यहाँ पर आपको अपने credit card के FD करनी होगी, आपको कम से कम 5000 रुपए के FD, उससे ज़्यादा आप कितनी amount के FD कर सकते हैं, जितने amount के आप FD करेंगे, उतनी limit आपको credit card में spend करने के लिए मिल जाएगी, तो आप मेक्सूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा amount की आप FD कर लीजिए, इस FD पर आपको 7.5% annual का interest मिलने वाला है, हमने यहाँ पर 5000 रुप एंटर कर दी है, देन हमने यहाँ पर confirm पर click कर दिया है, अब आपको यहाँ पर अपनी कुछ personal detail फिल करनी होगी, like आपका marital status क्या है, आपको enter कर देना है, आपकी यहाँ पर mother का नाम क्या है, वो आपको enter कर देना है, आपकी personal email ID आपको enter कर देनी है, आपको एक alternative mobile number enter कर देना है, देन आपके सामने यहाँ पर, जो कुछ यहाँ पर column निकल के आते हैं, यहाँ पर आपके सामने निकल के आता, आया मैं इंडिया citizen आपको यहाँ पर yes पर click कर देना है, आपके सामने second आता है, political export person आपको no कर देना है, आपको यहाँ पर आता है कि आपको यहाँ बैंक डिरेक्टर तो नहीं है, तो वहाँ भी आपको no कर देना है, देन आपको simply प्रोसीट पर click कर देना है, जैसी आप यहाँ पर प्रोसीट पर click करते हैं, तो यहाँ पर आपको अपने credit card की जरनी में, अपने यहाँ पर अधार कार्ड के बेस पर अपने स्क्रीट कार्ड की KYC करने होगी KYC करने के लिए आपको simply यहाँ पर अपने अधार का नंबर या फिर virtual ID एंटर कर देनी है then आप जैसी यह अपना अधार नंबर एंटर करते हैं आपके अधार कार्ड के साथ आपको MICHAELC कड़ने होगी जो आप यहाँ पर Doncर क्रेट कर देनी है जैसी आप नेकस्ट पर किलिक करते हैं अब यहाँ पर आपको अपनी कि अमाउंट एंटर करनी है अपना यहाँ पर अकाउंट की डिटेल एंटर करनी है और आपको simply NEX पर किलिक कर देना है हमारे यहाँ पर abd create होने का process start हो चुगा है अब यहाँ पर आपको net banking से या फिर UPI से अपना ये 5000 रुपेगा payment complete कर लेना है तो आपके यहाँ पर abd करने का process complete हो चुगा है और आपको यहाँ पर यह credit card मिल जाएगा अब आपको simply क्या करना है अब समझ लीजिए दोस्तो जवाब अपने यहाँ पर abd create करने वाला process complete कर लेते हैं तो आपको अपने स्क्रीट card को apply करने की journey में अपने यहाँ पर वीडियो के वाइसी complete करने होती है वीडियो के वाइसी में आपके साथ एक live agent connect हो जाता है तो आपको आपका अधा number आपका pen number आपके यहाँ पर photograph capture करता है आपके यहाँ पर signature के photograph भी capture किये जाते है then वो आप से कुछ यहाँ पर question answer करता है जैसे कि आपका address वगयरा, आपकी यहाँ पर आप किस company में जोब करते हैं यह आपसे कुछ questions यहाँ पर पुछे जाते है देन आपकी वीडियो के वाइसी का प्रोसेस फीदी ने 5 मिनेट कम्प्लीट हो जाता है कम्प्लीट होने के बाद आपका यहाँ पर IDFC FuzzBank क्रीट कार्ड को अपलाई करने का प्रोसेस कम्प्लीट हो चुका है अप्रूव होने के लगबग आने वाले 5-7 दिन के अंदर आपके रेजिस्टर एडर्स पर यह क्रीट कार्ड डिलीवर कर दे जाता है डिलीवर होने के बाद आप अपने इस क्रीट कार्ड का पिंजनेट करकर IDFC मोबैल बैंकिंग की एपलिकेशन में लॉग इन हो सकती है अगर आप 30% यहां पर यूटिलाइस करेंगे तो आने वाले 3 महिने तक आप इस प्रोसेस को फोलो कर दीजिए तीन महिने के बाद आपको एक नॉर्मल IDFC First Bank क्रीट कार्ड ओफर कर दे जाएगा क्योंकि जब आप क्रीट कार्ड का 30% यूटिलाइस करते हैं तो बैंक की नजर में आप एक अच्छे कस्टूमर बन जाते हैं और आपकी दोस्तों सिबिल भी यहां पर बिल्ड होना इस साथ हो जाती है तो इसलिए आप हमेशा अगर आपने एपडे वाला क्रीट कार्ड बनवाया है तो आप सिर्फ उसका 30% यूटिलाइस करें तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपने complete पुस्ते समझ लिया है कि आप IDFC First Bank क्रीट कार्ड कैसे बनवा सकती है अगर आपको इस कीट कार्ड को लेने में किसी परकार की कोई प्रोबलम आती है तो आप हमसे कमेंट सेक्से में कमेंट करके पूछ सकते हैं हम आपकी कमेंट का जरूर रिपलाई करेंगे अगर आप हमारी YouTube चैनल पर नए हैं तो चैनल को जूड सब्सक्राइब कर लीजिए हम आपके लिए इसी तरह की जबर्दस वीडियो लाते रहते हैं हम आपसे मिलेंगे फिर किसी दिन फिर किसी वीडियो में तब तक के लिए जैहिन